ब्रीज मोहन योग केंदर में आज भूजंग आसन का अभ्यास कराय जा रहा है और बैहनों के द्वारा बखुबि10,今 अच्छे तरीके से अभ्यास हो रहा है आप देख सकते हैं चेरे पर परशंदता ये बता रहा है कि अभ्यास कितना अच्छा हो रहा है दोनों एंगडियों को सटाईए पीछे से हां और पूरे हाथ को बाहं को सिधा कर लेते हैं और इस अभ्यास को कम से कम कि ग्यारा बार करिए गीन करके एंगडि को नहीं फैलने देना है आपको प्रयास करना है बार बार बहुत अच्छा हां लगातार करें इसको एंगडि को सटाने का प्रयास करेंगे थोड़ा सा दो चार इंच एंगडि हट भी जाए तो कोई उसमें घबराने या तनाव लेने ही कब सकता नहीं है लगातार करेंगे एक दो तिन चार पांच छे साथ आठ नो दस अब इसका दूसरा एस्टेप ले देजिए दोनों हाथेलियों को सीने के पास बगल में रखते हैं और उठाएए पीछे की तरह मोड़ते जाएए अब इसी में च्छोटी बच्ची इसका जो अभ्यास का है चरम इस्थिति उसमें सटा देती है पीछे से इंगडि को देता देते हैं यह चोटी बच्चियां कर सकते हैं कि बड़े हो जाने पर थोड़ा लशिलापन सरी में कम हो जाता है लेकिन प्रयास से दिखिया जाए तो इस संभव है लगातार करते जाई यदि बाजूं दोनों बाहँ के फैड को कम करना है तो इस परकार करना पड़ेगा तेजी तेजी से जल्दी जल्दी करिये लगाता है कमर में दार्द है तो धीरे-दीरे करना यह कहीं अभ्यास अलग-अलग तरीके अलग-अलग समस्याओं तो दूर करने के लिए लावका लगातार करी एक दो तेर चार पांच शे चार करें फास्ट आट नो दैस ग्यारा बारा तेरा चौदा पंदरा शोला शत्रा अठारा उन्नेस बीस इसके बाद थोड़ा साइस में हम कर लेते हैं और जो अप झैसे हो जाता है कि फास्ट अभ्यास चल रहा था तेज गति से ती परों को फैला लिजी एक और भी यहीन को को अंदर क्योंको अंदर क्योंकरते हैं और जब मन रिलैक्स हो जाए आँख बंद कर लिजे गर्दन को भी बाय दे घुमा लेते हैं तो गर्दन का भी अभियास इसमें हो जाता है तो आप सभी को ब्रीज मोहन योग चैनल एक बार सब्सक्राइब लाइक कमेंट्स के साथ सेर कर देंगे ताकि यहाँ जो क्रांतिकारी अभियान हम लोगों ने छेड़ा है भोजपुर जिले में आप सभी को ये लाव इसका मिलता रहे धन्यवाद